तो अब तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल यकोन को एनेबिल करती जिए और हमारे इस चानल में चोटा सा गेवेब चल रहा है तो नीचे डिस्क्रिशन में लिंक है जाके आप पार्टिस्पेट कर लिजिए और आज इस चुखन órach को रिकॉड करते हैं हमारे हमाई किम्पूटर यह लेपटप में से तो रिकॉड करने के लिए आपको छोटा सा प्रोग्राम को जुरू can है तो प्रोग्राम का नॉम है RealTech HD Audio Manager बहुत सारे computer में laptop में उसका driver रहेगा अगर आपके computer में laptop में RealTech HD Audio Manager का driver चल रहा है तो आपके पास default से रहेगा अगर आपके पास नहीं हो तो जाके घूर में इसी तरह type कर लिजिए और आपको download आएगा starting first link तो उसे click कर लिजिए और आपको एक website ओपिन होगा उसमें से high definition audio codex download करना पड़ेगा और install कर लिजिए जैसा आप install करेंगे उसके बाद restart कर लिजिए restart करने बाद realtech HD audio manager को open करना है उसमें आपको microphone का section मिलेगा और यहापे आपको तीन options मिलते हैं तो तीन options को enable कर दीजिए जैसा आप उसे enable करते हैं उसके बाद आपको जब भी आप audio record करते हैं laptop से computer से तो आपको noise नहीं मिलेगा और जो भी echo का sound आता रहता है वो भी नहीं मिलेगा जो भी beam forming होता है वो भी नहीं मिलेगा तो ए तीन तरह के benefits आपको मिलते हैं अगर आप realtech HD audio manager का driver यूज करके और program यूज करके audio को record करते हो तो और मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगे कि आपको जो भी audio में noise होता है वो कैसे clear करते है software को यूज करके तो subscribe कर लेजी मेरे कर दोस्क चर्चं तरह कर च।ज कर मैं अड़ियो का We